आसान नहीं होता प्रतिभाशाली स्त्री से प्रेम करना, क्योंकि उसे पसंद नहीं होती जी हुजूरी, झुकती नहीं वो कभी जब तक ना हो रिश्तों में प्रेम की भावना। तुम्हारी हर हाँ में हाँ और ना में ना कहना वो नहीं जानती, क्योंकि उसने सीखा ही नहीं झूठ की डोर में रिश्तों को बांधना। वो नहीं जानती स्वांग की चाशनी में डुबोकर अपनी बात मनवाना, वो तो जानती है बेबाकी से सच बोल जाना। फिजूल की बहस में पड़ना उसकी आदतों में शुमार नहीं। वो जानती है तर्क के साथ अपनी बात रखना। वो क्षण क्षण गहने कपड़ों की मांग नहीं किया करती, वो तो संवारती है स्वयं को अपने आत्मविश्वास से, निखारती है अपना व्यक्तित्व मासूमियत भरी मुस्कान से। तुम्हारी गलतियों पर तुम्हें टोकती है तो तकलीफ में तुम्हें संभाल भी है। उसे घर संभालना बखूबी आता है तो अपने सपनों को पूरा करना भी, अगर नहीं आता तो किसी की अनर्गल बातों को मान लेना। पौरुष के आगे वो नतमस्तक नहीं होती, झुकती है तो तुम्हारे निस्वार्थ प्रेम के आगे, और इस प्रेम की खातिर वह अपना सर्वस्व न्यौछावर कर देती है। हौसला हो निभाने का तभी ऐसी स्त्री से प्रेम करना, क्योंकि टूट जाती है वो धोखे से, छलावे से, पुरुष अहंकार से, क्या कि फिर जुड़ नहीं पाती किसी प्रेम की खातिर। शादीशुदा स्त्री अक्सर कर बैठती है इश्क मांग में सिंदूर होने के बावजूद जुड़ जाती हैं किसी के एहसासों से, कह देती है उससे कुछ अनकही बातें। ऐसा नहीं कि वो बदचलन है या उसके चरित्र पर कोई दाग है, तो फिर क्या है जो वो खोजती है। सोचा कभी स्त्री क्या सोचती है, तन से वो हो जाती है शादीशुदा, पर मन कुंवारा ही रह जाता है। किसी ने मन को छुआ ही नहीं, कोई मन तक पहुंचा ही नहीं, बस वो रीति सी रह जाती है। और जब कोई मिलता है उसके जैसा जो उसके मन को पढ़ने लगता है तो वो खुली किताब बन जाती है, खोल देती है अपनी सारी गिरहें और नतमस्तक हो जाती है। सम्मुख स्त्री अपना सब कुछ न्योछावर कर देती है, जहां वो बोल सके खुद की बोली के खुद के दो ला बता सके, बिना रोक टोक अपनी बातें हंस सके, एक बेखौफ सी हंसी। हाँ, लोग इसे इश्क ही कहते हैं, पर स्त्री तो बस दूर करती हैं अपने मन का कुंवारापन। लेटेस्ट पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए।